Hello and welcome back to my channel the subject masters. तो बच्चों मैं हूं आपकी रुचि मैम और हम कर रहे हैं class 10th का जो चैप्टर सेकंड है sectors of the Indian economy, उसका जो है हमने पूरा चैप्टर कर लिया है। हम लोग जो है उसके कुछ Case Studies कर रहे हैं। बेटा Case Studies करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहीं पे बच्चों के जो है ना मार्क्स कम होते हैं, ठीक है। तो अब जो है हम लोग शुरू करते हैं और हमने काफ़ी सारे Case Studies उसमें कर लिए हैं। तो अब हम जो है काफ़ी सारे 5 Case Studies हम ऑलरेडी कर चुके हैं और अब हम कर रहे हैं केस स्टडी नंबर 6। ना बेटा Case Studies जो है ना, मैं बार बार आपको कह रही हूँ कि Case Studies करना जो है ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि बच्चे जो है ना इनवेरिएबली या बहुत सारे जो दूसरे प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर भी ना सिर्फ M C Qs, M C Qs ही डिस्कस करते रह जाते हैं, जबकि अगर आप देखो तो एम सी क्यूज़ जो है सिर्फ जो है 20 मार्क्स के आते हैं आपके पूरे पेपर में। पूरे पेपर में एम सी क्यूज़ जो है सिर्फ 20 मार्क्स के आते हैं, जबकि बाकी जो है वो आपका एरिया होता है जिसमें कि आपके Case Studies होती हैं, जिसमें कि आपके थ्योरेटिकल क्वेश्चंस होते हैं। तो आपको जो है ना फोकस सिर्फ उन 20 मार्क्स पे नहीं करना। बच्चों का मार्क्स ऐसे में कम आने का एक बहुत बड़ा रीज़न ये भी है कि उनका फोकस ही जो है सिर्फ एम सी क्यूज़ पे, क्योंकि सारे लर्निंग प्लेटफॉर्म्स पे सारे सब जगह जो है एम सी क्यूज़ प्रैक्टिस कराते रहते हैं, जबकि एक्चुअल मार्क्स जो हैं जो कटते हैं बच्चों के एम सी क्यूज़ तो बच्चों के इन एनी केस हो ही जाते हैं। जो मार्क्स जहाँ पे बच्चों के कटते हैं वो एक्चुअली में कटते हैं जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन, ठीक है। तो और या फिर जो Case Studies है, इनवेरिएबली मैंने देखा है कि बच्चे हमेशा कंप्लेंट करते हैं कि केस स्टडी पता नहीं क्या आई थी, कैसे हुआ था, समझ ही नहीं आया था। अगर केस स्टडी में अगर आपको दिक्कत आ रही है तो दैट इटसेल्फ शोज कि आपकी कहीं ना कहीं जो है कॉन्सेप्ट में जो है वो दिक्कत है, कहीं ना कहीं जो है कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी में जो है वो आपको प्रॉब्लम आ रही है। तो प्लीज़ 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 कोशिश करके जो है ना हर चैप्टर की केस स्टडी ज़रूर करिएगा और जो पर्टिकुलरली मैं करा रही हूँ उनको एक बार जो है ना अच्छे से जो है इसको देखा करिए। चलिए now let's start with our case study number 6, जो कि हम लोग ऑलरेडी 5 कर चुके हैं। Now this is, uh, based on your chapter which is classify the following list of occupation under primary, secondary and tertiary sectors. ये बहुत सारे यहाँ पे दे रखे हैं, तो इसमें आपने बताना है कि कौन सा जो है primary, secondary and tertiary sector. ना बेटा हर जगह जो है आपका जो है सिर्फ बता दिया जाता है कि हाँ ये प्राइमरी है, सेकेंडरी है, टर्शरी है। ना अगर आपने सिर्फ उस तरह से पढ़ाई करी है तो आपको जो है ना आगे दिक्कत आएगी क्योंकि आपकी नॉलेज फिर वहीं तक लिमिटेड रह जाएगी। अगर आपको लॉजिक भी पता है, अगर आपको उसका रीज़न भी पता है, तो आगे किसी भी तरह का आपको एक्टिविटी आए या कुछ भी आए तो एटलीस्ट आप रीज़न लगा के उसका कोई ना कोई जो है आंसर जो है निकाल पाएंगे, ठीक है। तो ऐसे ही अब इसमें जो है आपने सिर्फ करना नहीं है, आपने जो है ये भी समझना है कि वो क्यों है, जिससे कि आपको जो है ना आगे का लॉजिक भी पूरा जो है क्लियर हो। चलिए, तो let's start with number 1, tailor.
ठीक है। नाउ सबसे पहला जो इसमें टेलर आता है, अब आप टेलर को ध्यान से समझने की कोशिश करिए कि टेलर बेसिकली करता क्या है, ठीक है। टेलर जो है एक दुकान लेके बैठा हुआ है, एक कमरा लेके बैठा हुआ है जहाँ पे कि उसने अपनी कोई सिलाई मशीन लगा रखी है। आप अपना जो है फैब्रिक लेकर आते हो और उस फैब्रिक को आप जो है वो आपकी मेजरमेंट लेता है और उसको जो है एक कपड़े में कन्वर्ट करके जो भी कोई आपने सिलवाना है, शर्ट पीस जो भी कुछ आपने सिलवाना है, शर्ट शर्ट सूट जो भी कुछ सिलवाना है, उसको जो है कन्वर्ट करके उसमें आपको वापस कर देता है। अपनी तरफ से कुछ नया सामान नहीं बना रहा है, वो आप ही का कपड़ा लाता है, आपको वो एक सर्विस जैसा दे रहा है कि आप ही के कपड़े को वो कन्वर्ट कर रहा है, एक फैब्रिक को जो है एक गारमेंट में कन्वर्ट कर रहा है। यहीं पे तो इसीलिए ये क्या हुआ, ये टर्शरी सेक्टर का हिस्सा हुआ। यहीं पे अगर एक बुटीक होता, ठीक है, अगर एक बुटीक या कोई एक गारमेंट मैन्युफैक्चरर होता, बुटीक भी क्या मतलब एक गारमेंट मैन्युफैक्चरर होता जो कि कुछ खुद ही जो है कुछ कपड़े बना बना कर जो है बेच रहा होता, कोई अपना स्टोर खोल के जो है कपड़े बना बना के बेच रहा होता, तो वो जो है वो ऑटोमेटिकली सेकेंडरी सेक्टर में आते हैं, क्योंकि वो एक सामान बेच रहा है, वो अपनी तरफ से कुछ सामान मैन्युफैक्चर कर रहा है जिसको आप देख सकते हो, टच कर सकते हो, फील कर सकते हो। और जैसे कि बड़े बड़े शोरूम्स होते हैं, लहंगे के शोरूम्स, ये शोरूम, तो वो जो है वो आएंगे सेकेंडरी, मतलब वो बेसिकली अपनी तरफ से कर रहे हैं, ठीक है। बट उसमें भी क्या है कि अगर वो कोई और किसी और का जो है, अब ये समझने की कोशिश करो, अगर वो बुटीक जो है सपोज किसी और की कंपनी का प्रोडक्ट सिर्फ आके अपनी फ्रेंचाइज ले रखी है उसने, वो अपनी मैन्युफैक्चरिंग नहीं है उसकी, ठीक है, अपनी मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, वो सिर्फ एक शोरूम खोला हुआ है जो कि सिर्फ जो है वहाँ से दूसरों का सामान लाके अपने शोरूम में रख के फिर बेच रहा है, जैसे कि बहुत बड़े बड़े आपके रिटेल स्टोर्स हैं, ठीक है, वो सारे के सारे आएंगे आपके सर्विस सेक्टर में, क्योंकि वो अपनी खुद की उनकी कोई मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, उन्होंने बाकी सारी दुनिया का सामान उनके ब्रांड्स वगैरह का इकट्ठा करके एक ब्रांड उसमें एक शॉप में बहुत बड़ा सा उन्होंने शोरूम इकट्ठा करके वहाँ से बेच रहे हैं। वो सिर्फ आपको एक सर्विस दे रहे हैं कि आपके घर के नज़दीक या एक जगह में आपको सारी जगह चीज़ मिल जाएगी, वो अपनी तरफ से कुछ भी मैन्युफैक्चर, तो that will also be a part of the tertiary sector. तो अगर वो कहीं और से लाकर जो है आपको सामान बेच रहे हैं तो भी वो टर्शरी सेक्टर है। टेलर जो है आप ही का लिया हुआ कपड़ा आपको सिलकर वापस कर रहा है तो वो भी टर्शरी सेक्टर है। हाँ, अगर कोई गारमेंट मैन्युफैक्चर खुद जो है गारमेंट्स मैन्युफैक्चर करके और तब वो बेच रहा है तो वो हो जाएगा सेकेंडरी सेक्टर, ठीक है। चलिए, तो this is a part of the secondary sector, sorry this sorry sorry this is a part of the tertiary sector, ठीक है। So we write tertiary over here. Now coming to basket weaver. Now अगर आप इसमें देखो तो बेटा बास्केट वीवर क्या काम कर रहा है, बास्केट जो है उनके पास जो है ना छोटी छोटी केन्स होती है, पतली पतली केन्स होते हैं, उनके वो केन्स को आपस में पिरो कर जो है वो एक बास्केट बनाते हैं। तो आप इसमें अगर ध्यान से देखने की कोशिश करो तो primary, secondary and tertiary basket weaving कोई खास स्किल या बहुत कोई खास ट्रेनिंग नहीं लगती। तो कुछ टाइम का अगर कोई किसी के साथ मिलके काम करे तो थोड़ा सा आइडिया लग जाता है कि कैसे करनी है, धीरे धीरे करके अपने आप समझ में आ जाता है। बेसिक uh, कोई टेक्नोलॉजी इसमें कोई खास यूज़ नहीं हो रही, कोई टूल्स इसमें यूज़ हो रहे, कोई मशीनरी इसमें यूज़ हो रही है, कोई बहुत हाई लेवल स्टडीज़ यूज़ नहीं हो रही है। और जो मटीरियल है वो क्या है, एक केन होता है, which is a natural thing which is available, right. तो ये बास्केट वीविंग जो है किसका पार्ट है, this is a part of the primary sector. उसके बाद है flower cultivator. Now look at the term flower cultivator. बेटा ये आपने समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि यहीं पे सामने एक और है विच इज गार्डनर, ठीक है। नाउ फ्लावर कल्टीवेटर, नाउ बेटा ये कल्टीवेटर का वर्ड ध्यान से सुनो। नाउ कल्टीवेटर किसको कहते हैं, कल्टीवेटर कहते हैं फार्मर को, ठीक है। तो यहाँ पे वो फार्मर है जो कि फ्लावर्स को उगाता है, जो कि राइस वीट नहीं उगाते। बेटा आजकल जो है ना फ्लावर इंडस्ट्री या फ्लावर्स को उगाने की इंडस्ट्री जो है ना वो, या प्राइमरी सेक्टर में जो वो खेत जो है वो बहुत ज़्यादा फ्लरिश कर रहे, काफ़ी ज़्यादा जो है बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि आप हर जगह देख रहे हो फ्लावर्स का हमारा डेकोरेशन का काम कितना ज़्यादा अब एक्सपैंड करता जा रहा है। तो जब फ्लावर डेकोरेशन का काम इतना ज़्यादा एक्सपैंड करेगा तो ऑब्वियसली फ्लावर्स को ग्रो भी करना पड़ेगा। तो बहुत सारे फार्मर्स जो है अब कमर्शियल फार्मिंग कर रहे हैं of flowers rather than rice wheat वगैरह, तो they are doing commercial farming of flowers. तो ये किसके बारे में बात है, फ्लावर कल्टीवेटर के बारे में, कि एक ऐसा फार्मर जो कि फ्लावर्स को उगा, तो ऑटोमेटिकली किसका सेक्टर बन गया, किसका हिस्सा बन गया, he is the part of the primary sector. On the other hand अगर मैं इसी के सामने वाला कंसिडर करूं विच इज अ गार्डनर, बेटा गार्डनर क्या काम करता है, गार्डनर किसे कहते हैं, गार्डनर कहते हैं एक माली को, ठीक है। माली क्या काम करता है, वो सिर्फ आता है अपनी खुरपी वुरपी लेकर आता है और आपके घर में आके जो आपके फूल पौधे वगैरह लगे हुए हैं उसको जो है जो भी उसको गुड़ाई करता है, उसमें क्या उसका खाद वाद डालता है, नए लगा देता है, कुछ कटिंग्स कर जाता है, साफ सफाई करके चला जाता है। तो he is giving you a service, ठीक है। वो अपने आप जो है कुछ भी मैन्युफैक्चर नहीं कर रहा है, ठीक है। तो he is giving you a service, वो आता है आपके लिए कुछ काम करता है और चला जाता है। तो this is a part of the unorganised service sector में भी जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है, तो he is a part of tertiary sector and service sector या टर्शरी सेक्टर, और वो भी unorganised. This is gardener is a part of your service sector या फिर टर्शरी सेक्टर, ठीक है। Next is milk vendor. Now again milk vendor वो इंसान जो कि आके सिर्फ दूध देकर जा रहा है, वो जो है दूध, ही इज नॉट अ, अगर डेयरी ओनर होता, देखो आप यहाँ से ध्यान से देखो, he is a vendor. Vendor कौन होता है, जो कि बेचता है, सिर्फ आके दूध देकर जा रहा है, वो कहीं से दूध खरीद के ला रहा है, किसी डेयरी से खरीद के ला रहा है। अगर डेयरी ओनर होता, यहीं पे अगर डेयरी ओनर होता तो वो होता है प्राइमरी सेक्टर का हिस्सा, क्योंकि वो एक नेचुरल प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहा है, एक मिल्क एक नेचुरल प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहा है by using a natural मेथड जो कि यू नो एनिमल हस्बेंड्री है, एनिमल डेयरी कीपिंग है, एनिमल हस्बेंड्री है, गाय भैंस पाल करके मिल्क प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। बट अब वो जो है सिर्फ वो क्या कर रहा है कि he is a vendor. Vendor का मतलब क्या है कि कहीं से किसी डेयरी से जो है वो दूध खरीद के ला रहा है और लाके आपके डोर स्टेप तक दे रहा है, तो जिससे कि आपको एक सर्विस मिल रही है, एक, एक मदद मिल रही है कि आपको उस डेयरी फार्म तक जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। तो वो जो ट्रैवलिंग का जो काम है वो ये खुद अपने दम पे कर रहा है, ठीक है। तो ही इज़ अ वेंडर, तो this milk vendor is a part of the service sector या फिर टर्शरी सेक्टर। नेक्स्ट है फिशरमैन। ना बेटा फिशरमैन क्या करते हैं, फिशरमैन क्या करते हैं कि ये पानी में जाते हैं, पानी में जाके जो है मछलियां पकड़ कर लाते हैं, ठीक है, so that they are available for consumption, तो खाने के लिए वो अवेलेबल हो जाती है। तो नेचुरली ये क्या है, this is a completely fishery जो है जो कंप्लीटली क्या है प्राइमरी सेक्टर का हिस्सा, क्योंकि एक आप नेचुरल प्रोडक्ट को ही अवेलेबल कर रहे हो लोगों के लिए। तो this is fisherman is a part of the primary sector. हम यहाँ पे लिख देते हैं पी। उसके बाद आ जाता है प्रीस्ट, ठीक है। प्रीस्ट कौन होता है? प्रीस्ट होता है पुजारी। तो आप मंदिर में जाते हो, ठीक है, मंदिर में जाते हो आप उसको कहते हैं कि ब-, पंडित जी मेरे इस बच्चे की पूजा कर दीजिए या मेरे मार्क्स अच्छे आ जाएं तो हमारी पूजा कर दीजिए। तो priest is also offering you a service, ठीक है। वो टेम्पल का ओनर नहीं है, उसने कोई नया चीज़ कोई मैन्युफैक्चर उन्होंने कुछ, सॉरी उसने नहीं, उन्होंने, ऑब्वियसली हमें पंडित को, अ, श्रद्धा से, अ, बोलना चाहिए, उन्होंने कुछ चीज़ नई प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर नहीं करी है, ठीक है। वो एक आपको सर्विस दे रहे हैं, वो वहाँ पे प्रेजेंट है, आप जब मर्जी चाहिए आपकी वो पूजा करवा देंगे या आपकी पूजा अर्चना में आपकी मदद करेंगे, ठीक है। तो he is offering you a service, तो therefore he is a part of the tertiary sector. बेटा यही तरीका होता है हर एक्टिविटी को समझने का कि वो प्राइमरी में है या सेकेंडरी में है या टर्शरी में, इसका और कोई फंडामेंटल रूल नहीं, ठीक है। यही देखना है कि एक्चुअली में हो क्या रहा है, कितने टूल्स लग रहे हैं, कितने इक्विपमेंट्स लग रहे हैं, क्या टेक्नोलॉजी लग रही है, क्या इनपुट्स लग रहे हैं, और यही से पता चलता है कि वो प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी। इसका कोई यू नो कोई रॉकेट साइंस या जैसी कोई डिफिकल्ट चीज़ नहीं, एनालिसिस से आपको आएगी, ठीक है। फिर है priest, so priest is a part of your tertiary sector. फिर है कुरियर। ना इसी तरह से कुरियर है, कुरियर जो है आपकी के लेटर्स जो है जो आपने डाले हुए हैं वो एक जगह से उठा के दूसरे जगह पहुंचा रहा है, उसने कोई वो लेटर लिखा नहीं, कोई मैन्युफैक्चर नहीं करा, कोई पेपर मैन्युफैक्चर नहीं करा, so therefore he is also a part of the tertiary sector. तो आप खुद देखिए कि टर्शरी सेक्टर कितना बड़ा सेक्टर है, कितनी सारी जो चीज़ें आप रियलाइज भी नहीं करते हैं अपने लाइफ में, अपने आपके चारों ओर, वो सारी की सारी जो है टर्शरी सेक्टर से घिरी हुई है। और इसीलिए जो है tertiary sector is now accounting for more than 60% of total GDP। तो टोटल आउटपुट कंट्री में जितना भी जनरेट हो रहा है उसका sixty percent, sixty six percent हिस्सा जो है वो जीडीपी से, अ, जो वो टर्शरी सेक्टर से आ रहा है। और अगर जो डेवलप कंट्रीज हैं, जो आपको पहले भी बता चुकी हूँ, जो कि जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, तो उसमें तो टर्शरी सेक्टर अब इतना बड़ा हो गया है कि वहाँ पे ऑलमोस्ट लाइक 80% जो आउटपुट है या 80% जो जीडीपी का कॉन्ट्रीब्यूशन है वो टर्शरी सेक्टर, और बाकी सिर्फ 3 या 4% जो है वो, अ, उससे आ रहा है प्राइमरी सेक्टर, बाकी जो है 14-15%।
तो टर्शरी सेक्टर है जिसको कि हम लोग रियलाइज़ नहीं करते हैं, वो एक्चुअली किसी भी कंट्री का जो डेवलप कंट्री जो काफ़ी हद तक काफ़ी काफ़ी एडवांस्ड होता चल रहा है, उसमें जो है बहुत बड़ा हिस्सा होता है। चलिए now next is workers in a match factory. Now बेटा this is a proper factory. Look at the term factory. Factory मतलब वो जगह है जहाँ पे कि कुछ मशीनें लगी हैं, कुछ टूल्स लगे हैं, कुछ इक्विपमेंट लगा है और वहाँ पे कुछ क्या बन रहा है, वहाँ पे माचिस बन रही है, चाहे भले ही माचिस बन रही हो पर वहाँ पे कुछ टूल्स इक्विपमेंट वगैरह कुछ लगा हुआ है। तो इसीलिए चाहे वहाँ पे वर्कर्स भी लगे हुए हैं तो this is a part of the secondary sector. Obviously workers तो लगेंगे ही, बिना वर्कर्स के कैसे होएगा, ठीक है। This is a part of the secondary sector, क्योंकि कुछ चीज़ नई मैन्युफैक्चर हो रही है, कुछ नया चीज़ मैन्युफैक्चर हो रही है और ये कॉटेज इंडस्ट्री नहीं है, घर पे बैठ के नहीं तुम लकड़ी काट काट के कर रहे हो, ये प्रॉपर एक फैक्ट्री है जहाँ पे कि मास स्केल प्रोडक्शन हो रही है, ठीक है? तो सिंस प्रॉपर फैक्ट्री है, वहाँ पे कुछ मशीनें लगी हुई होंगी, कुछ होगा जिससे कि वो प्रोडक्शन हो रही है। This is a part of the secondary sector. चाहे भले ही वो लकड़ी की बनी हुई है, वो फिर भी जो है it is not a part of the primary sector, क्योंकि जो है वो उसमें जो टूल्स एंड इक्विपमेंट लगा हुआ है वो प्राइमरी सेक्टर के हिसाब से नहीं है। प्राइमरी सेक्टर में बहुत बेसिक टूल्स एंड इक्विपमेंट लगता है, ठीक है, और उसमें मास प्रोडक्शन नहीं होती। ये this is a mass production because that is why it's called a factory. तो match box factory is a part of the secondary. फिर है money lender. Money lender is obviously a part of the tertiary sector, it's financial services, क्योंकि वो जो है एक मनी uh, प्रोवाइड कर रहा है, जो है आपको एक लोन प्रोवाइड करने का काम कर रहा है, तो जो भी मनी लैंडर है वो लोन दे रहा है, तो वो it's a part of the financial service, so that is a part of the tertiary sector. Potter, potter बेटा क्या काम करता है? पॉटर काम करता है घड़े बनाने का। तो बड़ा पॉटर कौन होता है? वो जो कि घड़े बनाता है। अगेन आप देखो तो घड़े किस चीज़ के बनते हैं? वो बनते हैं मिट्टी के, ठीक है, क्ले के। That is a natural product, right, natural input, ठीक है, और उसी को किसी तरह से मोल्ड करके उसको पका के जो है आपने एक आइटम बना दिया विच इज़ घड़ा, और इसमें कोई बहुत मशीनें नहीं लगी, कोई फैक्ट्री नहीं लगी, कोई मास प्रोडक्शन नहीं है, ठीक है। तो को बहुत बेसिक सिंपल जो एक स्पिनिंग व्हील होता है उसके ऊपर रख के जो है वो घड़ा बना दिया जाता है। तो therefore potter is a part of the primary sector. Pottery, entire pottery is a part of the primary sector. Potter, this is a part of the primary sector. Bee keeping, bee keeping again उसी तरह से it's a part of the primary sector. इसमें सारे के सारे जो एग्जाम्पल्स लिए हैं यहाँ पे मेनली जो है ना primary sector and tertiary sector के एग्जाम्पल्स लिए हैं, हार्डली ही कुछ सेकेंडरी सेक्टर का एग्जाम्पल लिया, but anyway that's their problem. ठीक है, तो bee keeping again is a part of the primary sector. जो जो मधुमक्खी पालन जो होता है जिससे कि शहद निकलता है, अगेन एक इन बेसिक नेचुरल इनपुट, मधुमक्खी इज अ नेचुरल इनपुट, जो उसका जो प्रोडक्ट है शहद वो भी एक नेचुरल आउटपुट है, बहुत हाई टेक्नोलॉजी नहीं है, कोई मास प्रोडक्शन नहीं है, कोई फैक्ट्रीज नहीं है, तो this is a part of your primary sector.
उसके बाद है एस्ट्रोनॉट। एस्ट्रोनॉट बेटा कौन होते हैं? एस्ट्रोनॉट्स वो होते हैं जो कि स्पेस में जाते हैं, ठीक है। तो सिंस ये स्पेस में जाते हैं और ये वहाँ पे जाके जो है मून के ऊपर जाके जो है वो स्टडी करते हैं, ठीक है। अब जब ये मून के ऊपर जाके स्टडी कर रहे हैं तो बेसिकली एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है जिसमें ये लगे हुए हैं, which is your space rocket के साथ जो है ये एसोसिएटेड होते हैं, जिसमें कि बहुत बड़ा एक रॉकेट बनाया जाता है और उस रॉकेट को ये मैनेज करते हैं, ये चलाते हैं। तो this is a part of your, तो पूरी जो स्पेस इंडस्ट्री है, जो आपकी स्पेस वाली जो इंडस्ट्री है जिसमें कि रॉकेट्स बन रहे हैं, सैटेलाइट्स बन रहे हैं और उनको जो मैनेज कर रहे हैं, तो this is a part of the astronauts और people who are working in the secondary sector. Astronaut अपने आप में तो कुछ सर्विस दे ही नहीं सकता। Astronaut has to be associated with you know, एक हर सेकेंडरी सेक्टर में भी तो वर्कर्स लगे होते हैं, ऐसे टर्शरी सेक्टर में भी वर्कर्स लगे हुए हैं। एस्ट्रोनॉट अपने आप में तो कुछ कर नहीं सकता, तो he is associated with a secondary sector which is manufacturing rockets and satellites, ठीक। This is a part of your secondary sector. And उसके बाद है कॉल सेंटर एम्प्लॉय। तो एम्प्लॉय एक वर्कर लगा हुआ है और कहाँ पे लगा हुआ है, कौन सी कंपनी में लगा हुआ है, वो लगा हुआ है कॉल सेंटर में। तो कॉल सेंटर बेसिकली बेटा क्या काम करता है, तो कॉल बेसिकली बेटा हर जगह तो वर्कर्स लगेंगे ही, चाहे प्राइमरी सेक्टर है, चाहे सेकेंडरी सेक्टर है, चाहे टर्शरी सेक्टर, वर्कर्स आपके हर जगह लगेंगे। इंपॉर्टेंट ये है कि वो वर्कर फाइनली जो है जिस जिस इंडस्ट्री में लगा हुआ है या जिस जगह पे काम कर रहा है उस जगह पे किस तरह का काम हो रहा है, ठीक है। प्राइमरी सेक्टर में भी वर्कर्स है, सेकेंडरी सेक्टर में भी वर्कर्स है, टर्शरी सेक्टर में भी वर्कर्स है। इंपॉर्टेंट ये है कि हर सेक्टर में किस तरह का आइटम मैन्युफैक्चर हो रहा है, ठीक है। अब कॉल सेंटर में, अब अगर कोई वर्कर कॉल सेंटर में लगा हुआ है तो वो कॉल सेंटर में कोई आइटम मैन्युफैक्चर नहीं होता, कोई ऐसा कोई प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर नहीं होता कि आप टच कर सको, कोई फील सको। कॉल सेंटर एम्प्लॉय में क्या काम होता है कि फ़ोन उठाना और लोगों से बात करना, उनकी प्रॉब्लम्स को समझना, उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना। तो जैसे जो भी कोई ई कॉमर्स वाले कंपनीज होती हैं उनके हमेशा कॉल सेंटर्स होते हैं, तो आप हमेशा फ़ोन करते हो, जैसे कि जोमेटो वगैरह है या जैसे कि जो भी फ्लिपकार्ट है, जो भी ई कॉमर्स वेबसाइट्स वगैरह, जितनी भी आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम होती है आप उनको फ़ोन करते हो, आप उनको बताते हो, तो that is a call centre. तो they are providing you a service of solving your problem. तो कॉल सेंटर में जो एम्प्लॉयज़ लगे हुए या पूरा कॉल सेंटर जो है that is a part of the tertiary sector. तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ठीक है। तो आई एम क्वाइट श्योर कि अब जो है ना आपको इसमें जो है ना कोई दिक्कत तो नहीं आनी चाहिए वैसे मेरे ओपिनियन में, पर अगर फिर भी आती है तो जस्ट लेट मी नो, ठीक है। Okay, question number 4. Students in a school are often classified into primary and secondary or junior and senior. What is the criteria that is used? Do you think this is a useful classification? Discuss. कि जो बच्चे जो होते हैं, जो स्कूलों में जो बच्चे होते हैं वो हमेशा प्राइमरी एंड सेकेंडरी या हायर सेकेंडरी में क्लासीफाई होते हैं। तो प्राइमरी वो होती है जो कि फिफ्थ क्लास तक होती है, सेकेंडरी वो होता है जो कि सिक्स टू टेंथ होता है, एंड हायर सेकेंडरी होता है जो कि जिसे हम लोग कुछ जगहों पे जिसको plus one and plus two भी।
राइट, तो उसको जो है हायर सेकेंडरी, या फिर, अ, क्या इसमें लिखा हुआ है जूनियर्स एंड सीनियर्स, तो प्रोबेबली शायद किसी लेवल पे ज-, कुछ बच्चों को जूनियर्स बोला जाता है और जो थोड़े से ज़्यादा बड़ी क्लासेस के होते हैं उनको सीनियर्स बोला जाता है। तो इसमें इसने लिखा है कि क्या ये क्राइटेरिया जो कि इस्तेमाल करा गया है ये यूजफुल क्राइटेरिया है या नहीं। ठीक है, what is the criteria that is use, criteria कौन सा है, क्या यूज होता है, on the basis of the class, कि कौन सी क्लास में वो पढ़ते हैं। तो this criteria is on the basis of a class, जो कि, जो कि मैंने अभी बताया कि अगर फिफ्थ स्टैंडर्ड तक है तो वो that is a part of the primary sector, and, uh, उसके बाद जो है it is a part of the, uh, secondary, uh, secondary, sorry sector नहीं, प्राइमरी क्लासेस, सेकेंडरी क्लासेस। तो ये इसमें जो क्राइटेरिया है वो है क्राइटेरिया है क्लासेस का, कि primary classes, secondary classes, higher secondary classes. ठीक है, do you think this is a useful classification, discuss. क्या आपको लगता है कि ये एक यूजफुल क्लासिफिकेशन है, डिस्कस करो। हाँ, obviously this is a useful classification. और इनफैक्ट अगर प्राइमरी से फर्स्ट क्लास से भी नीचे की जो होती है वो किंडरगार्टन, तो इसको डिस्कस करो। तो, uh, यू हैव योर पॉइंट्स कि yes it is a very useful classification. इससे हमारे को पता चल जाता है कि एग्जैक्टली उस बच्चे का क्या एज ग्रुप होगा। तो अगर हमारे को एज ग्रुप पता चल जाएगा तो हमारे को पता है कि उसका क्या मेंटल लेवल है, क्या फिजिकल डेवलपमेंट हो, कितना फिजिकली कितना बच्चा वो बड़ा होगा, तो उसके लिए हमें क्या क्या एक्टिविटीज़ रखनी है, किस तरह के हमने उसके बुक्स रखनी है, किस तरह के कोर्सेज रखनी है ना। तो जो है ना it is a very very useful classification, because ये जो क्ला-, ये जो क्लासिफिकेशन है that is based on the classes and the age of the student, the age criteria, the physical, uh, development of the child and the mental, तो उसी के हिसाब से उसका मेंटल डेवलपमेंट वगैरह होता है। तो हमारे को पता चल जाता है, चाहे कोई बड़ा ही बच्चा हो, चाहे 20 साल का हो, शायद उसने अगर ज़िंदगी में पहली बार पढ़ाई करनी शुरू करी, अब जैसे कि आपने मूवी देखी होगी 10वीं, ठीक है ना, अब उसमें अभिषेक बच्चन का जो करेक्टर है वो इतना बड़ा है पर फिर भी वो 10वीं क्लास में है, चाहे भले ही वो 30-35 साल का है, एज से फ़र्क नहीं पड़ता वो कौन सी क्लास में है, उसे 10th क्लास में, राइट। तो दैट मीन्स कि उसका मेंटल डेवलपमेंट या जो भी कुछ है वो अब अभी उस लेवल का है। तो वो तो इस there is a very good, uh, way of classifying कि किसी को कितनी नॉलेज है, ठीक है, किसी को कितना नॉलेज का लेवल है। Yes, this is a very very useful classification, ठीक है। चलिए now let's move ahead. Now ये एक स्टेटमेंट मैं दे रही हूँ, केस स्टडी नंबर 7, ये एक स्टेटमेंट मैं दे रही हूँ। GDP is the sum of the total value of all final goods and services produced in an economy. कि क्या मतलब कि GDP क्या होती है, तो जो GDP क्या होती है कि सम है टोटल वैल्यू का, टोटल सम है किस चीज़ का, जितने भी गुड्स बन रहे हैं, जितने भी गुड्स बन रहे हैं, फाइनल मतलब जो कि आगे, अ, किसी और चीज़ में कन्वर्ट नहीं हो रहे, जो कि फाइनली यूज़ हो रहे हैं, ठीक है। इसमें भी थोड़ा सा और तरीके होते हैं, बट आप फिलहाल अभी छोड़ दो, अभी आप फिल-, फिलहाल, अ, फाइनली करो, ठीक है। Final goods and services produce in an economy, जिसमें कि गुड्स मतलब जो secondary sector and primary sector के हैं, एंड सर्विसेज मतलब जो टर्शरी सेक्टर के सामान है जो कि किसी economy में प्रोड्यूस होता है इन अ ईयर, कि एक साल में किसी economy में जितना भी प्रोड्यूस हो रहा है that is called a GDP. एक बार आपको GDP समझ में आ गया तो now let's have this question.
Correct and arrange the important aspects for calculating GDP from this jumble. Now अब ये जो भी कुछ इसमें लिखा हुआ है, ये कोई सेंटेंस इसमें लिखा हुआ है, इसको हमारे को करेक्ट करके लिखना है, ठीक है। नाउ लेट अस सी कि इसमें क्या चीज़ है। To count goods and services we add the numbers that are produced. Now बेटा सबसे पहले तो इसमें एक दो स्टेटमेंट्स हैं। पहली बात तो ये है कि to count the goods and services we add the numbers that are produced, ठीक है। अगर आपको याद हो, दूसरी स्टेटमेंट जो है इसमें ये वाली है वी काउंट वाली, ठीक है। उसके बाद है तीसरी स्टेटमेंट है सिंस वैल्यू, सिंस वी वाली। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले वाले शुरू करते हैं, to count the goods and services we add the numbers that are produced. बेटा अगर आपको याद हो तो हमने जब चैप्टर वन डेवलपमेंट करा था और जिसमें कि हमने जो है जीडीपी को कैलकुलेट करना सीखा, मैं अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ जाके वीडियो एक बार चेक करिए, उसमें मैंने बहुत स्पेसिफिकली बताया है कि जीडीपी को कैलकुलेट करने के लिए हम नंबर्स कितना हुआ है उसको ऐड नहीं करते हैं, ठीक है, उसकी वैल्यू ऐड करते हैं। क्योंकि अगर हम लोग नंबर ऐड करने लगे तो एक सैटेलाइट को हम जो है से छः हज़ार टन हनी के साथ कैसे ऐड कर सकते हैं, क्योंकि छः हज़ार टन हनी की भी उतनी कीमत नहीं होगी जितनी कि एक सैटेलाइट की या एक पूरे रॉकेट की होगी, ठीक है ना। तो उन दोनों का तो वो पर गिनती में वो सिर्फ एक है और वो हनी जो है वो छः हज़ार छः हज़ार टन है। तो उस हिसाब से तो ऐसे अगर कॉटन का करो, कॉटन तो बहुत, रुई तो बहुत हल्की होती है, वो तो पता नहीं उतने में कितनी सारी आ जाएगी, ठीक है ना। और सैटेलाइट जो है वो एक काउंट होएगा, तो ऐसा नहीं होता, उसकी वैल्यू से काउंट होता है कि वो अगर सैटेलाइट बनी या वो रॉकेट बना वो किस कितने वैल्यू का है। तो सबसे पहली स्टेटमेंट ही इसकी गलत है कि कभी काउंट द नंबर्स, हम लोग क्या ऐड करते हैं, हम लोग ऐड करते हैं नंबर्स को, नहीं, no we do not add numbers, we add the value of the goods and service, ठीक है। हमको ये ऐड करते हैं, not the numbers, we add the value. यहाँ पे आपने लिखना है we do not add numbers, we add value, ठीक है। So we are adding the value of the goods and services that are produced. Next, we count all those that were produced in the last five years. No, we do not uh, count all those that were produced in the last five years. ये मैंने तब भी बताया था अपनी वीडियो में, प्लीज़ आप दोबारा से चेक करिए। और यही बेटा छोटी छोटी इंटीग्रिटीज हैं जहाँ पे कि बच्चों के कॉन्सेप्ट्स वीक रह जाते हैं, ठीक है। अगर आपको पूरा चैप्टर करने के बाद भी और आपने टेस्ट देने के बाद भी आपके हो सकता है हंड्रेड परसेंट मार्क्स आ जाएं, जो भी कुछ है बेटा हंड्रेड परसेंट मार्क्स मैं हमेशा बोलती हूँ बेटा, मार्क्स जो है कभी भी आपकी इंटेलिजेंस का रिफ्लेक्शन नहीं होते, क्योंकि मार्क्स बहुत बार इस पर भी डिपेंड करता है कि टेस्ट टीचर ने टेस्ट कैसा बनाया है, टीचर ने वाकई ट्रिकी क्वेश्चंस दिए थे या नहीं। हो सकता है बहुत ही सिंपल से क्वेश्चंस दिए हुए हों कि मार्क्स इस पे भी आ सकते हैं कि तो आपने रात को तबीयत अगर सपोज बहुत अच्छी रही है तो आपने बहुत अच्छी तरह से पढ़ाई कर ली है तो आप आराम से आके एग्जाम दे आए हैं। बहुत बार मैं देखती हूँ कि बच्चे जो हैं एग्जाम में मतलब पहले इतनी पढ़ाई कर लेते हैं कि एग्जाम तक आते आते थक जाते हैं या बीमार हो जाते हैं, तो आते हुए भी वो ठीक से आंसर नहीं दे पाते हैं। ठीक है, बहुत कॉमन प्रॉब्लम्स है। आपने मार्क्स को कभी भी अपना criteria of success and failure नहीं बनाना। Marks can never be the criteria of your success and failure.
आपका जो क्राइटेरिया है सक्सेस एंड फेलियर का वो है आपकी आपकी नॉलेज, आपकी स्किल, आपकी डेवलपमेंट, मेंटल डेवलपमेंट, ठीक है। और वही चीज़ आपने इम्प्रूव करते हैं। तो अगर कभी भी ऐसा होता है कि आपने पूरा चैप्टर कभी कर लिया और वो चैप्टर करने के बाद भी अगर आपको जो है ना लग रहा है कि कुछ कंफ्यूजन हो रही है, कहीं कुछ मिसिंग, तो इसका ऑटोमेटिकली मतलब है, चाहे भले ही आपके टीचर ने उसमें हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क दे दिए, जो मर्जी दिया हो, ठीक है, बट दैट ऑटोमेटिकली मीन कि आपके कॉन्सेप्ट्स कहीं ना कहीं जो है वीक अभी भी हैं, या तो आपके टीचर ने उसको ढंग से पढ़ाया ही नहीं। हमारे यहाँ पे इंडिया में एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है कि अगर किसी बच्चे के मार्क्स कम आ रहे हैं या कोई बच्चा जो है सपोज पढ़ाई में कमज़ोर है, तो एक बहुत आसानी से ये धारणा बना दी जाती है कि वो बच्चा नालायक है, वो बच्चा डफर है, वो पढ़ना नहीं चाहता, वो वो करना ही नहीं चाहता, वो तो सिर्फ बदमाशी करना चाहता है। नो, स्ट्रिक्टली नो। बहुत बार जो है टीचर की गलती होती है, ना कि बच्चे की। अगर बच्चे की बार बार इंटरेस्ट नहीं जनरेट हो रहा, वो टीचर यूजलेस टीचर है अगर जो है वो एक बच्चे में पढ़ाई के लिए जज्बा भी जनरेट नहीं कर, ठीक है। तो अगर उस टीचर, अगर उस बच्चे में कॉन्फिडेंस नहीं जनरेट हो रहा उस टॉपिक को लेकर, मैं बहुत बार देखती हूँ बच्चों में कॉन्फिडेंस ही नहीं जनरेट हो पा रहा होता और उसका बहुत बड़ी वजह होती है कि उसके कॉन्सेप्ट्स वीक रह जाते हैं, बच्चे को पता कुछ माइंड में उसको लग रहा होता है कि कुछ मिस, और उसकी बहुत बड़ी वजह होती है कि टीचर ने ही उस कॉन्सेप्ट को बहुत कंफ्यूजिंग स्टाइल से पढ़ाया, कभी कुछ करा दिया, कभी कुछ करा दिया, कभी कुछ, हाँ ये बच्चा ये क्वेश्चन आया तो ये आंसर कर देना, ये क्वेश्चन आए अगर ये लिखा हो तो बी दे देना, अगर ऐसा कुछ लिखा हो तो ए लिख देना। That is not clarity of concept, ठीक है। और वो क्लैरिटी ऑफ कॉन्सेप्ट वही टीचर करा सकता है जिसने खुद एक डिटेल्ड एनालिसिस या डिटेल्ड स्टडी करी हो, जिसकी खुद बहुत हायर क्वालिफिकेशन हो और हायर नॉलेज हो, ठीक है। चलिए, so we count all those that were produced in the last five years, ठीक है। हम लोग वो काउंट करते हैं जो कि लास्ट पाँच सालों में प्रोड्यूस हुए हो। नो, हम लोग वो काउंट करते हैं जो कि लास्ट वन ईयर में। जीडीपी में सिर्फ एक साल का आउटपुट लिया जाता है, पाँच साल का नहीं लिया जाता। तो इसीलिए हम लोग जीडीपी कहते हैं, GDP of 2022, GDP of 2023, GDP of 2024, whatever, ठीक है। बेसिकली तो वो वो होता है ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री, मतलब क्योंकि जो हमारा टाइम पीरियड जो शुरू होता है वो बेसिकली अप्रैल से शुरू होता है, तो ट्वेंटी जैसे कि अभी हम लोग काउंट करेंगे तो जीडीपी ऑफ मतलब डिपेंड करता है कैसे आप कैलकुलेट कर रहे हो। तो कई बार एनुअल ईयर्स के हिसाब से होता है, जनवरी टू दिसंबर, कुछ कंट्रीज जो हैं वो अप्रैल से मार्च तक का लेते हैं, तो दैट इज़ लाइक ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री वाला आ जाता है। एनीवेज, पर वो एक साल का ही टाइम पीरियड होता है, उसमें सिर्फ बारह महीने होते हैं, ना कि पाँच साल के हिसाब से सिक्सटी। नेक्स्ट।
Since we shouldn't leave out anything, we add up all these goods and services. तो क्योंकि हमारे को कुछ भी नहीं छोड़ना चाहिए तो इसीलिए हम सारे की सारी जो है गुड्स एंड सर्विसेज जो है उसमें ऐड कर लेते हैं। हाँ ये बात सही है क्योंकि हम कुछ भी नहीं छोड़ते, हम सारा कुछ ऐड करते हैं, तो इसीलिए हम जो है उसमें आ, सारी की सारी नहीं, बेसिकली ये भी गलत है, नॉट ऑल, मैंने ये इस पर ध्यान नहीं दिया, not all, we do not add up all the goods and services. Again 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 this is wrong. मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में भी बताया था, जो फर्स्ट चैप्टर की जो वीडियो थी, कि जब वो जीडीपी जब कैलकुलेट करते हैं, it has to be specifically legal goods. Any illegal good or any illegal service, any illegal activity is not a part of the GDP. ठीक है, तो जैसे कि आपकी स्मगलिंग हो गई, या आपकी जो है ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो गया, आपका प्रोस्टिट्यूशन हो गया, आपकी जो है uh, जो क्राइम का, जो क्रिमिनल वर्ल्ड की जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं, या इलिसिट लिकर हो गया, आपके जो है ड्रग्स हो गए, ये सारे के सारे they are not a part of the GDP. So we do not add up all the goods and services, we add up only legal activities which are legally permitted, because basically GDP बेटा हम कैलकुलेट कर क्यों रहे हैं? हमारा पर्पस जीडीपी को कैलकुलेट करने का है कि उस देश की कितनी पैदावार की क्षमता, ठीक है, जिससे कि वो देश कितना आगे जाने की कैपेसिटी रखता है, कितनी, कितने आगे जा सकता है। अब इस तरह की इलीगल एक्टिविटीज़ करके किस मानवता का भलाई हो रही है, किस, किस इंसानियत की भलाई हो रही है, किसी की भी नहीं हो रही। तभी तो you know GDP is an indication of growth and development, ठीक है ना। तो जीडीपी से ही हम पर कैपिटा इनकम निकालते हैं, total GDP divide by total population करके पर कैपिटा इनकम निकालते हैं। तो हम बेसिकली जानना चाहते हैं कि इंसानों की कितनी, तो हम इसीलिए तभी तो देखेंगे ना कि जब कोई कितना अच्छा आगे बढ़ पा रहा है। अब इस तरह की जो अगर एक्टिविटीज़ होंगी, सपोज प्रोस्टिट्यूशन हो रहा है या ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो रहा है, तो उससे क्या इंसान की भलाई हो रही है, उल्टा और पतन हो रहा है। That is not a part of growth, that is not a part of development, चाहे उस कंट्री में जितना मर्जी जो है वो, uh, हो। तो that is not a part of you know, uh, GDP. GDP में only legal, uh, goods and service ही इंक्लूड होती है, ठीक है। चलिए let's move ahead. Question number 8 or case study number 8. Now this is a, this is, uh, this question is based on the, uh, MNREGA scheme. The MG NREGA scheme, और जिसको मनरेगा स्कीम भी बोलते हैं, was used extensively during Corona times to provide temporary employment to people in the rural areas. Now बेटा अगर आपको याद हो कोरोना टाइम्स के बारे में थोड़ा सा भी, आई एम क्वाइट श्योर कि आप जो है काफ़ी छोटे रहे होंगे 3-4 साल पहले जो है, अगर आपको एहसास नहीं होगा तो लॉकडाउन लगा था और जो है बहुत सारी कंपनीज जो हैं वो शट डाउन हो गई थी, बिकॉज जब सामान बिक ही नहीं रहा था तो वो वर्कर्स को कैसे रखेंगे, कैसे उनके सैलरीज निकालेंगे, कैसे खर्चे निकालेंगे, तो सभी वर्क, सभी कंपनीज ने वर्कर्स को निकाल दिया था जॉब से टेम्प्रेरीली। एंड तो जिसकी वजह से जो वर्कर्स हैं सारे के सारे अपने गाँव वापस चले गए थे, बिकॉज इंडिया में जितनी भी फैक्ट्रीज हैं अधिकतर फैक्ट्री जो है ना माइग्रेट, माइग्रेटरी जो लेबर है उसके दम पर काम करती है।
तो जब वो माइग्रेशन करके आए हैं तो वो जो है अब वापस अपने गांव चले गए। अब जब गांव चले गए, छः महीने तक जो है उनके पास कोई काम नहीं है, तो वहाँ पे भी उनको भूख तो हर जगह लगेगी, इंसान को चाहिए। तो वहाँ पे मनरेगा स्कीम ने बहुत मदद करी थी। तो उस दौरान, उस छः महीने के दौरान जो है मनरेगा स्कीम ने लोगों को एक टेम्प्रेरी एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करा था कि आप बिल्कुल भी निराश ना हो, आपको एक बेसिक थोड़ी सी इनकम जो है लोग आपको जनरेट करने का एक ज़रिया या एक साधन आपको दे। To provide temporary employment to people in the rural area. So rural areas में लोगों को दिया गया था। When the unemployment rate, uh, reached a high of 25%, क्योंकि लोगों को नौकरी से निकाल दिया गया था, तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। 25% का मतलब है कि वन फोर्थ, 25% आपने मैथ्स को भी पता, 25% का मतलब होता है, मैथ्स में भी आपने करा वन फोर्थ, तो मतलब one fourth of country's labour force, country में जितनी लेबर फोर्स है, पॉपुलेशन नहीं, बिकॉज पॉपुलेशन में तो छोटा बच्चा भी आएगा, पॉपुलेशन में पूरा भी आता है, पॉपुलेशन में 0 से लेकर 110 साल 20 साल जितने भी लोग साल रहते हैं वो पूरे लोग आते हैं, पर वो सबके सब लोग काम तो नहीं करते। तो जब हम एम्प्लॉयमेंट के बारे में बात करते हैं, बात करते हैं एक्सक्लूसिवली लेबर फोर्स की, कि जो लोग यू नो, अ, काम कर रहे हैं, तो वो उसका बेसिकली एज कैटेगरी होती है 14 टू 59 और 60 ईयर। तो उसमें जितने भी लोग थे जो कि काम कर रहे थे, उसका एक चौथाई हिस्सा जो है वो अनएम्प्लॉयड हो गया। ठीक है, तो जब इतना हाई अनएम्प्लॉयमेंट रेट होता है, which is a very high unemployment rate, normal countries में जो एक नॉर्मल सर्कमस्टांस में, जैसे कि अगर इंडिया का इस वक्त अनएम्प्लॉयमेंट देखें तो ऑलमोस्ट लाइक छः सात, छः सात परसेंट, आठ दस परसेंट, पच्चीस परसेंट बहुत हाई रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। तो उस दौरान जो है जब कोरोना में जब ऐसा हो गया था, जब शटिंग डाउन ऑफ इंडस्ट्री थी, इंडस्ट्री शट थी, तो मनरेगा स्कीम बहुत ज़्यादा लोगों की कोरोना में, क्योंकि उसने वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करवाई थी। और ये बेटा आपने, अगर आपको याद हो तो आपने economics में क्लास नाइन्थ की economics में भी जो है पीपल एज रिसोर्स में जो चैप्टर था, क्लास नाइन्थ की economics उसका जो चैप्टर था उसमें किस तरह से मनरेगा स्कीम जो है हंड्रेड डेज ऑफ एम्प्लॉयमेंट, सौ दिन, सौ दिन मतलब ऑलमोस्ट लाइक सवा तीन महीने का एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करती है एक साल के अंदर। और, और इसमें कुछ स्पेशल रिजर्वेशन है फॉर वो स्पेशल एस टी, बेसिक मिनिमम काम जो है प्रोवाइड करा जाता है और वो आपको दिए जाते हैं। तो why do you think now, अब इसके ऊपर बेस कुछ क्वेश्चंस हैं। Why do you think MNREGA scheme, um, MG NREGA जो 2005 की जो स्कीम है, is referred to as the right to work? It is called right to work. ये इसको राइट टू वर्क स्कीम क्यों कहते हैं? क्योंकि इट गारंटीज कि अगर आपको कहीं और काम नहीं मिल रहा है तो आपको जो है एक बेसिक अनस्किल्ड वर्क जो है आपको रूरल एरियाज में पहुंचाया जाएगा या प्रोवाइड कराया जाएगा, चाहे वो यू नो कुआं खोदने का हो, चाहे सड़कें खोदने का हो, चाहे कोई यू नो वहाँ पे कोई स्कूल है उसको कंस्ट्रक्शन करते हैं तो उसमें कंस्ट्रक्शन काम में लगा दिया जाएगा, या कोई खेती बाड़ी का काम है या कुछ भी ऐसा काम है, कोई टूट फूट हुई भी है, कोई कहीं पे कोई आपने नदी नाले बनाने हैं, पुल बनाने हैं, तो वो सारे जो बेसिक काम होता है उसमें जो है it is called a, it guarantees कि आपको सौ दिन का साल भर में That is why it's called the right to work, कि आपको काम मिलेगा, आपके पास काम करने का हक है और हम आपको हक आपको। Imagine you are the village head. आप इमेजिन करो कि आप जो है कोई विलेज के हेड हो, मतलब उसके सरपंच जैसे हो। In that capacity suggest some activities you think should be taken up under this act. तो आप जो है कुछ ऐसी एक्टिविटीज सजेस्ट करो जो कि इस एक्ट के अंदर ली जा सकती हैं, करी जा सकती हैं, जिससे कि लोगों की इनकम भी बढ़े, जो रूरल एरियाज हैं में जो लोग काम कर रहे हैं उनकी इनकम भी बढ़े। तो आप सोचिए कि आप अपने गाँव में देखिए, अगर आप गाँव में रहते हैं तो आप अपने गाँव में क्या तकलीफ, क्या चीज़ सुधार हो सकती है जहाँ पे कि सुधार करने के लिए हम लोगों को लगा कर जो है कुछ नया कर सकते हैं, जिससे कि लोगों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व, सॉल्व सोल्यूशन मिले। ठीक है, अगर वहाँ पे बहुत ज़्यादा पेड़ों की कमी है तो हम लोगों को मिलकर जो है पेड़ लगवा सकते हैं, पेड़ों की कमी तो वहाँ पे हम लोग मिल के पेड़ों की कंस्ट्रक्शन, सड़कें ठीक से नहीं है, रोज़ लोग गिर जाते हैं सड़कों में चलने से, सड़कें खुदवा सकते हैं। तो जो आपको काम लगता हो आपके गांव में, जो भी आपको लगता हो कमी लगती हो, आपको लगता है डेवलप हो, आप scheme. How would the income and employment increase? So question number 3, how would the income and employment increase if farmers were provided with irrigation and marketing facilities? और लोगों की इनकम कैसे बढ़ेगी अगर फार्मर्स को हम लोग लोकल एरिया में इरिगेशन और मार्केटिंग फैसिलिटी, इरिगेशन मतलब पानी देने का ज़रिया और मार्केटिंग फैसिलिटीज़ मतलब कि जहाँ पे कि वो आराम से जाके अपना जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है वहाँ पे जाके उसको बेच सकें। ये नहीं है कि उनका सामान बना तो लिया उन्होंने, जो भी कोई खेती बाड़ी करके, उपजाऊ करके, जो भी उपज करके जो भी बनाया है सामान, वो सारा का सारा जो है वो सड़ कर जाए। तो उसके लिए प्रॉपर मार्केटिंग फैसिलिटी जहाँ पे फार्मर आराम से जाके बेच सके, जहाँ पे कि तो आपको क्या लगता है कि इस सब फैसिलिटीज़, अगर हम इरिगेशन फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगे या मार्केटिंग फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगे तो क्या फार्मर्स की इनकम बढ़ेगी और कैसे? Very yes, yes. In fact एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम जो है, जो कि हम लोगों ने, अगर आपको याद हो तो हम विलेज पालमपुर पुर का जो चैप्टर है, अगर आपने नहीं तो उसमें भी मैंने बताया है कि इरिगेशन आज भी जो है इंडिया में 100% एरियाज़ में नहीं है। इरिगेशन का मतलब होता है बेटा मैन मेड, फसल को उगाने के लिए पानी तो चाहिए, और वो पानी एक है नेचुरल तरीके से आ रहा है कि ऊपर से बारिश से गिर के, ठीक है, एक है कि आपने कुछ इंसानी जरिया बनाया है पानी पहुंचाने का पौधों तक, ठीक है, चाहे उसमें आपका ट्यूबवेल आए, चाहे पंप सेट आए, चाहे कैनाल्स आए कि अब नदियाँ से आपने छोटी छोटी कैनाल्स निकाल दी हैं और वो कैनाल के थ्रू जो है आपने स्प्रिंकलर्स लगा लिए हैं, ड्रिप इरिगेशन सिस्टम लगा दी, तो ये मैन मेड तरीके होते हैं, दैट इज कॉल्ड इरिगेशन। इरिगेशन आज भी इंडिया ऑलमोस्ट लाइक 50% की जो एरिया है जहाँ पे कल्टीवेशन हो रही है वहाँ पे प्रोवाइडेड, वहाँ पे फैसिलिटी, बाकी कल्टीवेटेड एरिया आज भी जो है तो अगर आपके गांव में इरिगेशन, सोचो कि कैसे हम इरिगेशन फैसिलिटीज़ जनरेट कर सकते हैं, ठीक है, सोचो कि हम कैसे जो है मार्केटिंग फैसिलिटीज़ जनरेट कर सकते हैं जिससे कि फार्मर जो है आराम से अपना सामान जो है, कोई ट्रक फैसिलिटी बना लो सो दैट कि जिसमें कि हर कोई मिल के, क्योंकि हर फार्मर अपने लिए ट्रक नहीं खरीद सकता, कोई ट्रकिंग सर्विस या टेम्पो सर्विस ये अगर शुरू हो जाए जो कि वो रोज़ वहाँ से सामान उठा के ले जाए उनसे खरीद के और आगे जो है, अ, मंडियों में जाके जो है बेच दे, या जो भी है किसी भी तरह से, या वहाँ पे किसी तरह से आप हाट खरीद, हाट लगा सकें या मार्केट लगा सकें जिसको आराम से फार्मर्स अपना सामान बेच सकें। तो विच इज़ इस तरह से जो है फार्मर्स की को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और हमारा जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है जो कि सड़ कर जाता है, जो कि वेस्ट होके जाता है, वो भी जो है ना सड़े, वो भी। In what ways can employment be increase in urban areas? Similarly urban areas में भी अगर आप देखिए तो कैसे एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हो सकती है। एक तो ऑब्वियसली जो है बाय, you know सड़कें बनाकर और, uh, you know एक बहुत बड़ा एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हम कर सकते हैं, जैसे कि पेड़ पौधे लगा के, क्योंकि सड़क अर्बन एरियाज में आपको, आप, आपको पता है सब जगह बिल्डिंगें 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 ही हैं, ठीक है ना, तो वहाँ पे जो है पेड़ पौधों की बहुत ज़्यादा कमी हो गई है, तो पेड़ पौधे लगाना। सेकेंडली अर्बन एरियाज़ में आपको पता है आजकल जो है एनवायरमेंटल डैमेज बहुत होने लगी है, बहुत ज़्यादा चारों ओर कूड़ा हो गया है, तो हम लोग कूड़े की सफाई में भी लोगों को लगा सकते हैं सो दैट कि जो है लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी मिल रही है मनरेगा स्कीम के थ्रू। जो है मनरेगा स्कीम वैसे रूरल एरियाज़ में ही होती है, अगर अर्बन एरियाज़ में करना हो तो एक तो एम्प्लॉयमेंट भी मिल रही है और दूसरी तरफ देश की या उस अर्बन एरिया की जो है सफाई भी हो, ठीक है ना। सड़कें जो है जो टूटी फूटी पड़ी हैं उनको रिकंस्ट्रक्ट कर सकते हो, पेवमेंट्स हैं वो जो टूटे फूटे पड़े हैं उनको रिकंस्ट्रक्ट, तो बहुत इस तरह के जो है आप चारों ओर अपने देखिए बेटा, जितना सोचोगे ना, जितना अपना दिमाग लगाओगे उतना आपका दिमाग चलेगा, उतना अपना दिमाग शार्प। कभी भी पढ़ाई जो है ना दूसरे के दिमाग से नहीं करी जाती, अपने दिमाग से। जैसे कि अपने मसल्स बनाने के लिए खुद एक्सरसाइज, ऐसे ही अपना माइंड शार्प करने के लिए खुद अपना दिमाग, टीचर के दिमाग से आपका दिमाग। Next, case study number 9. India has a vast majority of people, almost 50% of the population employed in the unorganized sector. India में बहुत बड़ा एक जो लोग हैं वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में लगे हुए हैं, चाहे वो यू नो, uh, प्राइमरी सेक्टर हो, चाहे सेकेंडरी सेक्टर हो, चाहे टर्शरी सेक्टर हो, wherein they are essentially underemployed और डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयड, जहाँ पे कि उनकी या तो अंडर एम्प्लॉयमेंट है या डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। अंडर, अंडर एम्प्लॉयमेंट को डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट भी, अंडर एम्प्लॉयमेंट मतलब बेटा, अ, मतलब ये हम, हम लोगों ने, अगर आपको याद हो, हम लोगों ने पीपल एज रिसोर्स जो क्लास 9 की जो economics का चैप्टर 2 था, जिसको कि इनवेरिएबली मुझे पता बच्चे नहीं करते, and I am quite sure कि आपने भी नहीं करा होगा, पर वहाँ पे मैंने बहुत स्पेसिफिकली बताया था व्हाट इज अंडर।
What is disguised unemployment? मतलब दोनों इंटरचेंजेबल वर्ड्स हैं। अंडर एम्प्लॉयमेंट या डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट बेसिकली वो सिचुएशन है, look at the term under employment, employment हुई हुई है बट अंडर, अंडर मतलब कम हुई हुई है। मतलब क्या कि रिक्वायरमेंट क्या है, नॉर्म्स क्या है कि किसी भी इंसान को रोज़ जो है 8 से 10 घंटे का काम मिलना चाहिए, बट अगर उसको 8 से 10 घंटे की जगह वो सिर्फ 4 घंटे का काम कर रहा है तो नाम को तो उसकी नौकरी लगी हुई है, बट उसके पास काम क्या है, सिर्फ 4 घंटे का, उसके पास काम क्या है, सिर्फ 2 घंटे का। That is a situation of under employment which is a wastage of human resource, which is a wastage of human man power. और इसी को डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट भी कहते हैं कि एक्चुअली में तो देखा जाए तो वो इंसान अनएम्प्लॉयड है क्योंकि वो पूरे द-, 8 से 10 घंटे काम ही नहीं करता, अवेलेबल है, वो काम करने के लिए अवेलेबल है, अगर आप उसको प्रॉब भी दो तो मिल जाएगा, पर वो हमारे को वो अनएम्प्लॉयमेंट दिख नहीं रही है, वो ओपन अनएम्प्लॉयमेंट नहीं है, वो दिख, वो हिडन अनएम्प्लॉयमेंट है। That is why it's called disguised. Disguise मतलब छुपा हुआ, तो छुपी हुई अनएम्प्लॉयमेंट। ठीक है, now let's answer this question. Under employment occurs when, under employment कब काम, कब, कब होती है, जब लोग काम नहीं करना चाहते, are working in a lazy manner, बहुत ही, uh, लेजी मैनर से काम कर रहे हैं, are working less than what they are capable of doing, are not paid for their work. Exactly answer number 3। अभी जो चीज़ मैंने बोली कि जो वो केपेबल है करने के उससे कम वो काम करें, तो अगर वो केपेबल 8 से 10 घंटे के लिए हैं, वो सिर्फ 2 घंटे काम कर रहे हैं, then it is called under employment. या फिर कोई इंसान जो है बहुत हाई टेक यू नो दिमाग रखता है, बहुत सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट है, पर उसको नौकरी ना मिलने की वजह से वो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की जगह सपोज करो कहीं पे पीएन लगा हुआ है, कहीं पे गार्ड लगा हुआ है, that is also under employment. चाहे भले ही वो गार्ड पूरे दिन भर के लिए लगा हुआ है, बट वो उसने जो इतनी पढ़ाई करी, उसकी जो नॉलेज है, जो उसकी ट्रेनिंग है, वो गार्ड के लिए नहीं है, वो गार्ड, वो ट्रेनिंग है कोई सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करने के लिए, ठीक है। That is also a part kind of under employment, ठीक है। वो कुछ गलत, अ, अ, काम कर रहा है, गलत इन द सेंस कि जितना वो कर सकता है, जितनी उसकी क-, काम करने की क्षमता है, वो उतना कर ही नहीं पाता, ठीक है। That is also a part of under employment. So people are you know working less, वो काम लेस कर रहे हैं then what they are capable of doing, जितना वो केपेबल है करने से बहुत कम कर। Why should we be worried, worried about under employment? हमको अंडर एम्प्लॉयमेंट के बारे में क्यों वरीड होना चाहिए? क्योंकि obviously it is a wastage of man power, it is a wastage of human resource. अगर आपको याद हो तो हमने क्लास 9th economics के विलेज पालमपुर के चैप्टर में हमने कहा था ना, जितना भी मैन्युफैक्चरिंग, जितना भी सामान बनता है उसमें जितने भी इनपुट्स लगते हैं उन सबको हम क्लासीफाई कर देते हैं इनटू 4 कैटेगरीज, जिनको कहते हैं factors of production, land, labour, capital and interest, ठीक है। तो जब ये चारों हैं तो उसमें जो है लेबर जो है बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है, जिसके ऊपर आपका पूरा जो है आपका सेकंड चैप्टर था पीपल एज रिसोर्स।
तो अंडर एम्प्लॉयमेंट कंसर्न इंपॉर्टेंट क्यों है? Why should it be of a matter of concern? वो इसलिए बिकॉज अगर अंडर एम्प्लॉयमेंट होती है तो that is that reflects a wastage of human power, that is wastage of human labor. A person is capable of doing more but he is producing less. जितना वो कर सकता है उससे जो है वो कम या कम कर रहा है या मजबूर है कम करने के, ठीक है। तो हम लोग उसकी पूरी क्षमता को इस्तेमाल कर ही नहीं पा रहे। अगर हम उसकी पूरी क्षमता को इस्तेमाल करें तो हमारा जीडीपी एकदम बढ़ जाएगा। तो जिसकी वजह से जो है अंडर एम्प्लॉयमेंट की वजह से हमारा जीडीपी जो है रिमेन्स डिप्रेस्ड, ठीक है। हमारी ग्रोथ, हमारी डेवलपमेंट रिमेन्स डिप्रेस्ड, उस इंसान की इनकम जो है रिमेन्स लेस। तो जितनी वो इनकम कर सकता था अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपनी सोसाइटी के लिए, अपने देश के लिए, उसकी इनकम रिमेन्स लेस जितनी की वो कर सकता। तो अंडर एम्प्लॉयमेंट जो है is very is very depressing, is very distressing, जो है बहुत सोशली एंड मॉरली जो है ये बहुत ज़्यादा डिप्रेसिंग होता है। That is why we are concerned about under employment, ठीक है। चलिए, okay, I think this is the last question. Look at the following example. So this is your case study number 10. यहाँ पे मैंने लिखना भूल गई हूँ, तो let's just have a look at this. This is your case study number, या इसी का हिस्सा समझ लो शायद probably organized, unorganized, नहीं, this is uh, under. Now we are talking about organized and unorganized sector. So this is your case study number 10, ठीक है। तो uh, ये मैं ऐसे लगा देती हूँ, ठीक है। Look at the following examples, which of these are unorganized sector activities. तो इनमें से कौन सी अनऑर्गेनाइज्ड? बेटा आपको अगर याद हो तो हमने बात की थी अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर एक्टिविटीज़ वो होती हैं जो कि गवर्नमेंट से, जहाँ पे कि गवर्नमेंट के लेबर लॉज नहीं लगते, ठीक है, जहाँ पे कि गवर्नमेंट की rules and regulations, labour laws के आप दिन भर में कितना काम करेंगे, आपको कितनी, वो सारा का सारा जो है वो unorganized. Teacher taking a class in a school, this is almost organized. जबकि बहुत बार कुछ छोटी छोटी जगहों पे जो जो छोटे छोटे टीचर्स लगे होते हैं उनकी बहुत एक्सप्लॉयटेशन होती है, उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा काम कराया जाता है, उनको प्रॉपर फीस, प्रॉपर सैलरीज भी नहीं दी जाती और उनके ऊपर कोई रूल्स एंड रेगुलेशन मतलब पता ही नहीं होता कि कहाँ पे क्या है। तो more or less this is organized, but yes at times it can be unorganized. A head load worker carrying a bag of cement on his back in a market. Now एक हेड लोड वर्कर है, मतलब कि जो जो मजदूर लोग जो कि कंधे पे या सर के ऊपर जो है सामान उठाते हैं। अगर आपने रेलवे स्टेशन देखे होंगे तो बहुत सारे जो कुली होते हैं, ठीक है, वो काम उठा रहे हैं, सामान उठा रहे हैं। हाँ, अगर वो किसी उसका हिस्सा है, आ, उनके पास अगर बिल्ला नंबर है, बैच नंबर है, तो वो ऑलमोस्ट लाइक ऑर्गेनाइज हो जाते हैं, बिकॉज उनका एक फिक्स्ड रेट होता है कि आप जो है इतना ही रेट पर वो लोगे, ठीक है, उनकी एक प्रॉपर यूनियन बन जाती है। बट जो है नॉर्मली अगर सपोज कोई अपने दम पर खुद ही काम कर रहा है, then that is a part of the unorganised sector. उसमें कोई रूल्स नहीं लग रहे, कोई लेबर लॉज नहीं लग रहे, कोई रेगुलेशंस नहीं लग रहे कि आप इतने घंटे काम करो और इसके ज़्यादा अगर आप काम करोगे तो आपको जो है वो ओवर टाइम देनी पड़ेगी।
A farmer irrigating her field, तो again this is a part of unorganised sector. कोई फार्मर्स की कोई रिकॉर्ड नहीं है कि कितने फार्मर्स कहाँ पे काम कर रहे हैं, मतलब रिकॉर्ड भी है तो भी उसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि वो इतने ही घंटे काम करेंगे, ठीक है। A doctor in a hospital treating a patient, this is an organised sector. Now this is an organized sector, this is an unorganized sector, this is an unorganized sector. This, इसको मैं organized oblique unorganized कहूँगी डिपेंडिंग अपॉन कि वो स्कूल किस तरह का है, क्योंकि कई बार कुछ छोटे-छोटे ऐसे ही बस छोटे-छोटे स्कूल खुले हुए हैं। सपोज करो, ब-, ऐसे ही कोई घर में कोई स्कूल खोल लिया, अब वो घर में कोई स्कूल खोल लिया तो उसकी कोई वो थोड़ी ना है, कोई छोटा सा स्कूल ऐसे ही घर में खोल लिया चला रहे हैं, लोकल स्कूल चला रहे हैं बस ऐसे ही कि घरों में छोटे-छोटे बच्चों का इकट्ठे करके उनको खोल लिया, उसमें एक आध टीचर लगा ली, तो उसमें वो क्या पेमेंट हो रही है सैलरी की, कितने घंटे काम हो रहे हैं, उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। This could be organised, this could be unorganised. अगर कोई बड़ा स्कूल है, पब्लिक स्कूल है, then organise. A daily wage laborer working under a contractor, again unorganized. A factory worker going in a big factory. Now अगर आप उस बिग फैक्ट्री तो ऑब्वियसली उसके कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो कि उसको मानने पड़ेंगे, तो उस पर लेबर लॉज प्रॉपर लगते हैं। This becomes an organized sector, तो वहाँ पे जो वर्कर लगा है उसको प्रॉपर पूरे बेनिफिट्स मिलेंगे। A handloom weaver working in her house, अब कोई घर में अपने आप कोई काम कर रहा है तो वो ऑटोमेटिकली जो है वो अनऑर्गेनाइज जो है सेक्टर हो जाएगा। आप घर में तो बैठ के कितने भी घंटे काम कर सकते हो, तो that is a part of unorganised sector. अगर आपको काम करते करते जो है, अ, सपोज कोई इंजरी हो जाती है तो कोई आपको कॉम्पनसेशन नहीं देगा, कोई कॉम्पनसेशन, तो that is all a part of, uh, unorganised sector. जितनी भी आपका इलीगल एक्टिविटीज़ हैं, आपकी जो है ह्यूमन ट्रैफिकिंग है, प्रोस्टिट्यूशन, सारा का सारा अनऑर्गेनाइज है। कि आपको पता ही नहीं वहाँ पे कितने लोग लगे हुए हैं, कितने घंटे उन काम हो रहा है, कितनी उनकी एक्सप्लॉयटेशन हो रही है, कितने उनको पेमेंट, ठीक है, that is all a part of unorganised. ठीक है, चलिए लेट्स मूव अहेड। अच्छा अभी बचा है तो let this be case study number 11। ठीक है, तो जस्ट, uh, तो forget about this thing, this is your case study number 11। Now, अब दो बंदे दिखाए हैं इसमें, कांता एंड कमल। तो इसमें जो है एक जो अगर आप इसको ध्यान से अगर पढ़ो तो कांता जो है वो किसी ऑफिस में काम करती है, वो शाम को फ्रॉम और उसका एक फिक्स टाइम है, वर्किंग आवर्स हैं, जबकि कांता जो है, सॉरी कमल जो है वो कांता की ही नेबर है और वो जो है एक डेली वेज लेबरर है। ठीक है, वो एक ग्रॉसरी शॉप पे काम करता है, वहाँ पे सामान सुमून जो भी कुछ वो काम कर रहा है तो वहाँ पे वो काम करता है, और इसीलिए जो है उसके ऊपर कोई, अ, रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि वो कितनी देर काम करे। वो सुबह 7:30 से शाम के 8 बजे तक, रात के, तो ऑलमोस्ट लाइक 12 घंटे से भी ज़्यादा उसकी ड्यूटी। ठीक है, अगर उसको कोई लीव नहीं दी जाती, उसको कोई अलाउंसेज नहीं, उसको कोई अलाउंसेज नहीं, कोई वेजेस नहीं है, कोई जो छुट्टी पे अगर वो चला जाए तो उस छुट्टी के लिए जो उसकी सैलरी कट जाएगी। ठीक है, उसको कोई लेटर नहीं मिला, अ, कि तेरे, तेरी नौकरी जो है अब से शुरू हो रही है, जो भी कुछ है, he was not giving any.
तो आपने जो है क्या बताना है, आपने बताना है कि वर्क कंडीशंस में क्या फ़र्क है बिटवीन कांता एंड कमल। तो कमल और कांता जो दो लोग इसमें डिस्कस करेंगे उनकी जो वर्क कंडीशन है उनमें जो है क्या फ़र्क है। ठीक है, तो वो बहुत आसान है, आप पढ़ लीजिए, आप कंपेयर कर सकते हैं। Ahead to next study which is case study number 12। ठीक है, this is case study number 12, थोड़ा सा ना तो ज़्यादा ही fancy. Okay, now this is on numerical kind, this is data analytics. और ये बेटा मैंने वीडियो भी बनाई है डेटा एनालिटिक्स पे, आपने डेटा से डरना नहीं है, आपने डेटा को एम्ब्रेस करके चलना है। बहुत सिंपल है ये, आपने सिर्फ नंबर्स लिखने हैं, आपको हॉरिजॉन्टली भी एंड वर्टिकली भी। तो अब इसमें दिखाया कि प्राइमरी सेक्टर में जितने भी मिलियन लोग लगे हुए हैं, ठीक है, उनमें से 1 मिलियन जो है ऑर्गेनाइज सेक्टर में, टोटल जो प्राइमरी सेक्टर में 232 है। तो ऑब्वियसली अनऑर्गेनाइज सेक्टर उसी प्राइमरी में जो अनऑर्गेनाइज्ड है वो कितने होंगे, which is obvious 2 3 1। तो this is something which I am sure you can do, right. फिर उसके बाद है सेकेंडरी सेक्टर। सेकेंडरी सेक्टर में आपको पता है, इसने खुद ही बता दिया पूरा कि 41 मिलियन जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में, 74 मिलियन अनऑर्गेनाइज्ड है और 115 जो है टोटल वहाँ पे लोग लगे हुए हैं। ऐसी टर्शरी सेक्टर है, टर्शरी सेक्टर में ऑर्गेनाइज सेक्टर में 40 मिलियन है, एट अनऑर्गेनाइज में 88 है, तो टोटल कितने, तो ये आपने सिंपल ऐड करना है, which is very simple. I will not do it for you. This is simple जो है एडिशन है आपका, तो this is simple 40 plus 88 है, तो this is nothing great, this is no rocket science. ये आप जो है बचपन से करते आ रहे हो क्लास 1 से एडिशन सब्ट्रैक्शन, ठीक है। टोटल अगेन टोटल इसने वर्टिकली बताया है कि टोटल ऑर्गेनाइज सेक्टर में कितने हैं, तो इन सब का टोटल मिला के 82 है। सिमिलरली आपने अनऑर्गेनाइज सेक्टर का टोटल जो है यहाँ पे लिखना है, एंड टोटल वर्कर्स जो है across all organised and organised total, ये this is a master total, this is a grand total. Total लोग जितने लगे हुए हैं प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शरी में मिलाकर, या फिर ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज में मिला के कितने। तो आप इसका जरा कैलकुलेशन चेक करिए कि, कि हॉरिजॉन्टली भी वो सेम आना चाहिए आंसर, ऐसे जब आप कैलकुलेट करोगे तो भी आंसर सेम आना चाहिए, और वर्टिकली भी जब आप कैलकुलेट करोगे तो आंसर जो है सेम है। अब परसेंटेज निकालनी है तो परसेंटेज में आपने जो है बहुत सिंपल है, ये 82 है तो 82 डिवाइडेड बाय जो भी आपका यहाँ पे टोटल आता है, लेट दिस बी टी, ठीक है, डिवाइडेड बाय टी, ठीक है, इंटू हंड्रेड, तो उससे आपको पता चल जाएगा कितने परसेंट लोग जो है ऑर्गेनाइज सेक्टर में। एंड सिमिलरली आपने अनऑर्गेनाइज सेक्टर में निकाला, अनऑर्गेनाइज सेक्टर निकालने के लिए दो तरीके हैं, या तो आप इसका जो टोटल है डिवाइडेड बाय टी कर दो, ठीक है, या तो इसका टोटल को डिवाइडेड बाय टी कर दो, या फिर इस हंड्रेड में से इसको माइनस कर दोगे, ये वाला माइनस कर दोगे तो ऑटोमेटिकली ये वाला आंसर।
है ना, अनऑर्गेनाइज का कि कितने परसेंट लोग ऑर्गेनाइज सेक्टर में हैं, कितने परसेंट लोग जो है अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हैं, चाहे वो प्राइमरी सेक्टर है, चाहे वो सेकेंडरी है, चाहे वो टर्शियरी है। और उसके बाद आपने ये आंसर्स लिखे हैं। What is the percentage of people in the unorganised sector in agriculture. अच्छा, नाउ अब आपने एग्री इंडिविजुअली भी परसेंटेजेस निकालनी है। Percentage of people in the unorganised sector, मतलब कि ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर है प्राइमरी सेक्टर में 231, 231 as a percentage of 232, तो 231 divided by 232 into 100. Do you agree that agriculture is an unorganized activity? Yes, agriculture is an unorganized activity because उसमें जो 99% population है वो unorganized sector में लगी हुई है, है ना। तो yes, this is true, it is an unorganized activity because 99% population जो है almost 99.9 के आसपास ही, एक ही तो 1 मिलियन ही तो लोग जो हैं वो organized. If we look at a country as a whole, we find that इतने percent workers in India are in the unorganized sector. तो ये आपने unorganized sector का ये जो टोटल निकाला है, ठीक है, तो वो आंसर है कि इतने परसेंट लोग जो हैं वो अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में लगे हुए हैं। Organized employment are available only to about इतने परसेंट ऑफ द वर्क, इतने वर्कर्स जितने भी हैं आपके वो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आपका वो आ जाएगा कितने परसेंट वर्कर्स जो है अनऑर्गेनाइज सेक्टर। बेटा आप अपने घरों में भी देखो, अपने चारों ओर आपका ड्राइवर होगा, आपका पीएन होगा, आपका प्रेस वाला है, आपकी मेड्स हैं, ये सब के सब जो है अनऑर्गेनाइज है। इनका कोई फिक्स मिनिमम आपने खुद डिसाइड जाएंगे कितने बजे जाएंगे, एक नॉर्म जो आपकी सोसाइटी का या लोकेलिटी का होगा बस फॉलो करते हैं, दैट इज़ ऑल। और जो है ये टोटल कोई यूनियन नहीं है, अगर कभी कुछ इंजरी हो जाती है तो मतलब ठीक है आप उसको भले अपने दम पर कुछ दे दो तो, बट अदरवाइज जो है इनके ऊपर कोई खास जो देश के जो लॉज है वो। चलिए केस स्टडी नंबर 13। सो ये हम एक नंबर पीछे चल रहे हैं, ये 13 3 कुछ ज़्यादा ही फैंसी स्टाइल से लिखा गया है, जैसे कि लिखा गया 3, ठीक है। सो दिस इज 1 3। नाउ इसमें भी वही है कि हम लोग जो है primary sector, secondary sector, tertiary sector को जो क्लासिफिकेशन करते हैं कैसे करते हैं, what is the criteria of classifying on the basis of nature of activity. खैर नेचर ऑफ एक्टिविटी तो हाँ ठीक है, नेचर ऑफ एक्टिविटी क्या लो, नेचर ऑफ एक्टिविटी में बहुत कुछ आ जाता है, क्या प्रोड्यूसर है, what is produced, what kind of commodity is produced, what is the technology which is used, जो कि मैंने आपको बताया था उससे पता चलेगा वो सेकेंडरी सेक्टर का हिस्सा है नहीं, and what are the kind of inputs which are, ठीक है ना। तो ये सबको डिफाइन करता है नेचर ऑफ, इस हिसाब से हमारे को पता चलता है। अब उससे हमारे को मोस्ट इंपॉर्टेंट कंक्लूजन क्या निकल रहा है, most important conclusion for India.
ठीक है, इंडिया के लिए ये निकल रहा है कि इंडिया का जो सबसे बड़ा सेक्टर है, इंडिया के लिए जो सबसे बड़ा जो सेक्टर है वो टर्शरी सेक्टर है, which contributes almost 66% of India's GDP and not the primary sector. Primary sector बल्कि सबसे छोटा सेक्टर है विच कंट्रीब्यूट्स 3%। तो टर्शरी सेक्टर इज कंट्रीब्यूटिंग 66%, जो कि मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ। अब आपको ये फिगर्स ना रट्टे लगने चाहिए, ठीक है, क्योंकि मैं बहुत बार बता चुकी हूँ, ठीक है। And primary sector contributes only around 14 to 15% of the GDP, जो कि एक गलत धारणा है हमारे को बार बार पता नहीं क्यों मेरे पास बच्चे आते रहते हैं और वो कहते रहते हैं इंडिया इज एन एग्री, भगवान जाने किस बेसिस पे कहते हैं, कौन उनको ये सब सिखा रहा है। ऑब्वियसली उस टीचर को ही खुद को नहीं पता जो कि बच्चों को ये बात पढ़ा रहा है, राइट। तो ऑटोमेटिकली बच्चे, India is not an agriculture, India में, ठीक है, एग्रीकल्चर सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, वो इसलिए पॉपुलेशन ग्रोथ भी बहुत है, क्योंकि मैंने आपको जो पीपल एज रिसोर्स का जो चैप्टर था उसमें भी वीडियो में मैं बताया कि हमारे प्राइमरी सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट इसलिए ज़्यादा है क्योंकि हमारी कंट्री की पॉपुलेशन ग्रोथ बहुत ज़्यादा है। इतनी स्पीड से जब पॉपुलेशन बढ़ेगी ना कि हर 35 साल में डबल हो रही है, किसी भी सेकेंडरी सेक्टर, किसी भी टर्शरी सेक्टर की कितनी भी ग्रोथ हो, कितने भी एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर लो, वो उसको अब्जॉर्ब कर ही नहीं सकते। प्लस स्किल लेवल बहुत लो है, because secondary sector and tertiary sector में लगाने के लिए लोगों में एक बेसिक स्किल की रिक्वायरमेंट है, जो कि प्राइमरी सेक्टर में इतनी रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो जब लोगों के पास वो स्किल ही नहीं होगा तो ऑटोमेटिकली जो है वो कहाँ लगेंगे, ऑब्वियसली प्राइमरी सेक्टर। तो वो reason, but that does not mean that India is a economy primary. Problems indicated and how they can be tackled. Problems indicated कि यहाँ पे जो है बहुत high level of unorganized employ unemployment, unorganized sector है और उसमें बहुत ज़्यादा जो है डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट है, और तो how can they be tackled कि उनके लिए ऑल्टरनेटिव वन ऑल्टरनेटिव अपॉर्चुनिटीज़ बनाई जाएँ in the secondary and the tertiary sector, या फिर विद इन प्राइमरी सेक्टर जो है उनको और स्किल और ट्रेनिंग देके मार्केटिंग फैसिलिटी खोली जाए, इरीगेशन फैसिलिटी खोली जाए, यू नो ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज़ खोली जाए, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कराई जाए सो दैट कि वो मल्टीपल क्रॉपिंग कर सकें। आपने एच वाई वी टेक्नोलॉजी वगैरह के बारे में विलेज पालमपुर में पढ़ा है, मल्टीपल क्रॉपिंग कर सकें, लैंड रिक्लेमेशन कर सकें, उनको बताया जाए कि कैसे आप और ज़मीन को उपजाऊ बना सकते हो और खेती बाड़ी कर सकते हो। तो जो आपके वर्कर्स से दो घंटे काम कर रहे हैं उनको अब पूरा पर दस घंटे का नौकरी मिले सो दैट कि वो मल्टीपल क्रॉपिंग कर पाए, एक के बाद एक के बाद उनको फूल उगाना सिखाओ कि कैसे साइडों में वो फूल उगा सकते हैं, वो ऑर्चर्ड्स लगाना सिखाओ कि कैसे वो फलों के पेड़ लगा सकते हैं। तो अगर आप उनको स्किल दोगे तो उसी में जो है उनकी। दूसरा जो है क्राइटेरिया, दूसरे एक्टिविटी है अनऑर्गेनाइज एंड ऑर्गेनाइज एंड अनऑर्गेनाइज का। इसमें क्या क्राइटेरिया है कि इसमें जो है लेबर लॉज एप्लीकेबल हैं। The criteria used is regarding the labour laws, ठीक है। तो this is your criteria and इसमें कंक्लूजन क्या है कि जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है वो इंडिया का सबसे बड़ा सेक्टर है, which is very very big and which is much bigger than the organise.
ठीक है, bulk of the population is in the unorganised sector and very small percentage of the population is in the organised sector. ठीक है, and problems indicated how can they be tackle, tackle कैसे करें? ऑब्वियसली जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो लोग हैं उनको जो है ट्रेनिंग देके। और यहीं पे बेटा आपका जो है क्लास नाइन्थ की जो पीपल एज रिसोर्स का चैप्टर वो जहाँ पे एजुकेशन करा आता है कि आप उनको ट्रेन, क्योंकि वो अगर उनके पास स्किल नहीं है, उनके पास एजुकेशन, उनके पास नॉलेज नहीं है, तो अगर आप उनको ट्रेन करो तो धीरे धीरे करके वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर लोग हैं, अगर उनको वो इस केपेबल हो पाएंगे, वो जो है वो ऑर्गेनाइज। चलिए, तो with this I end with my video, और हमने काफ़ी सारी Case Studies करी एंड I really hope कि इसके बाद जो है ना आपको काफ़ी ज़्यादा क्लैरिटी हो। चलिए, now wait for more videos, wait for more case studies. चलिए ठीक है, चलिए till then bye, take care and enjoy yourself. Okay bye.